हेलो फ्रंट्स हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जिनने कैनरा रोबेको एमर्जिंग एक्विटीस फंड के रिव्यू के लिए बुला था तो यह वीडियो मैं आज इस फंड के लिए मना रहा हूं इससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक इसका जो कैटिग्री है यह मिट कैप है यानी एक मिट कैप फंड है और इसका जो एसेट साइज है वह वह 2160 करोन का है और इसका एक्सपेंस रेशियो 2.2 परसंट है क्योंकि एक्सपेंस रेशियो ठोड़ा जदा हुआ है इसका फंड आउस है कैनरा रोबेको मीच्व सब्सक्राइबरेज है रिटन ग्रेट पर हाई है टर्नवन 97 परसंट यह ओपन इंडेट फंड है और जब से लांच हुआ यानि 2005 से इसने 18.88 यानि कि आल्मोस्ट 19 परसंट का रिटन दिया है इसमें मिनमाम लंब सम इंवस्मेंट 5000 कि और SIP इसमें आप 1000 से शुरू कर सकते हैं एक साल के अंदर अगर आप पैसा निकालते हैं तो एक परसंट का एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो कोई भी एक लोट नहीं होगा इसकी प्रफार्मेंस देखते हैं पिछले तीन मेने में 4.36 परसंट एक साल में 25 परसंट तीन साल में अल्मोस्ट 27 परसंट का तो लॉंग तर्म में काफी अच्छा रिटर्न है इस फंड का अगर पोर्ट फोलियो चेक करते हैं तो इसका जो एवरेज मार्केट कैप है यह 14970 करोर का और इसमें जो जायंट से जो बड़ी कम्पियां है है वह 17 पर संट 17.62 लाज कम्पनिया 13.23 मिट साइज की 45.34 और स्माल साइज की 23.82 इसलिए इसको कि मिट कैप काटिग्री में इसकी जो टॉप फोल्डिंग देखिए कौन-कौन से शेयर में इसने पैसा लगा है तो टॉप फोल्डिंग में मिना इंडिस्री बजाज तो यह सब इसके यह इसके होलिंग से और इसके डिविदेश्ट प्लान ने कौन-कौन से डिवीडेंड दी तो इसका एक ग्रोद नुंबर नीया है। अब हरहो हर साल नूबर में दिए रहे हैं पिछ साल 2016 में टाई रूपे पर इूनित को दिया था। उससे पहले टू पॉइट वार॥ियत न है। फौईट में डिया था है। तो डिवीदेट करने के लिए इसमें पैसा लगा रहा है और आप इसमें systematic कि इन्वेस्टमेंट कर रहे हूं अब अगर इसमें जैसे फॉर इजम्पल दिखाते हैं कि मंतली अगर इसमें 1000 लगा रहा है कोई और मान लीजिए 2012 से कोई पैसा इसमें लगा रहा होता है तो कि इसका कितना रिटर्न था है कि देखिए इमांट इन्वेस्टेट एक जा वर्थ और आज की डेट में आज कि इमांट इन्वेस्टेट 28,000 है और इसका वर्थ 35,000 है यानि यह इसका एसाइपी रिटर्न है 2014 से अगर यही 2012 से होता है आज कि अल्मोस पांट साल में कि कितना रिटर्न था आपने लगाया होता 62,000 और आपको मिलता एक लाग 31,000 यानि कि आपका इन्वेस्टमेंट डबल से ज्यादा हो जाता इतना आपने पिछले पांट साल में यानि 12 13 14 15 16 जो इन में लगाया होता वह आपने करीब 62,000 लगाया होता और आपको रिटर्न रिलता एक लाग 31,000 लाग तो काफी अच्छा रिटर्न है इसका इसी चीज़ को अगर यहां पर देखते हैं कि क्या रिटर्न होगा इनका SIP का तो आप देख सकते हैं 32% का रिटर्न है यानि कि 2012 से 2017 के बीच में इसने 32% का रिटर्न दिया है तो लाग टर्म के लिए यह एक काफी अच्छा फंड है अगर आपका इन्वेस्टमेंट टाइम साथ साल से ज्यादा का है तो इसमें आप SIP के थ्रू पैसा लगा सकते हैं या फिर आपको अगर पता है कि कैसे पी बेस्टिंग करते हैं तो जब पी रेशियो कम हो 20-22 के आस और देखिये मैं डारेक्ट प्लान के बारे में मताता हूँ डारेक्ट प्लान में अगर पर्फॉरमेस देखते हैं तो इसका जो एक्स्पैंस रेशियो है काफी जाह है 0.99 परसंट तो तो अगर आपको लगाना ही है next to Direct Plan में बार्युसा लगाई है और इसका रिटर्न भी देखिए काफी अच्छा रहा है 97 परसंट का इसका जो बेस्ट रहा है 121 और जो वस्ट रहा है यह माइनस 12 में रहा है माइनस 12 परसंट तो अच्छा फंड में फाइव स्टार रेटिंग और अगर आपका टाइम और जिन तो इसमें आप साइप में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं लेकिन क्योंकि आज की डिट में मार्केट काफी हाई है तो हो सकता है अगर आप अभी सुरू करेंगे तो अगले एक दो साल में थोड़ा दिन वेट करके जब मार्केट नीचे उत्ता पैसा लगाएं और या फिर आप पैसा लगाते जाएं और साथ साल तक इसके चिंता ना करें कि मेरा पैसा नीचे जा रहा या ऊपर जा रहा है तो लांग तर में यह हमेशा ही आपको प्रस्टिव रिटर्न देगा अ ने फ्रेंस को साथ शेयर करें थैंक यू